इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं, तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं, और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है। अपनी हिल्थकेर टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वो दवाएं इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं। आपको चक्कर या नीन्द आ सकती हैं। इसलिए जब तक आप यह न जान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं। तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें मानसिक फोकस की आवशक्ता होती है। यह दवा लेने के दौरान शराब पीने से बचें क्य आपको अधिक नीन्द आ सकती है। लाइफ स्टाइल में परिवर्तन जैसे ठंडा दूद लेना और गरम चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलिट से बहतर परिनाम पाने में मदद मिल सकती है। अगर आप केड़नी या लिवर की बीमारी से पीडित हैं तो इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले डॉक्टर को सूचित करना महत्वपूर्ण है। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्य अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।